नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ SANJAY YADAV और आप देख रहे हैं इस वक्त मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर। कल भारत के लिए, इस देश के लिए सबसे बड़ा दिन है, भारत के लोकतंत्र के लिए सबसे बड़ा दिन है और कल इस बात का पता चल जाएगा कि दो महीने से जो कश्मकश चल रही थी उसके बाद किसकी सरकार आने वाली है, कौन देश पर पांच साल, अगले पांच साल तक राज करेगा और कौन इस देश की दिशा को आगे बढ़ाएगा, इस देश की लोकतंत्र की मजबूती को और आगे कायम रखेगा और साथ ही साथ इस 130 करोड़ भारतीयों का भाग्य विधाता आखिर कौन बनेगा, किसकी सरकार बनने जा रही है। आप दिन भर अपडेट मेरे साथ देखते रहेंगे जी राजस्थान पर, मेरे चैनल पर, और साथ ही साथ शाम को आपको एक एक सीटों का विश्लेषण करेंगे जिसमें ये बताएंगे कि आखिर यूपी समेत राजस्थान कितनी बड़ी भूमिका निभा रहा है भारत के अगले प्रधानमंत्री को बनाने में, अगली पार्टी कौन सी पार्टी की सरकार को बनाने में, किसको जनादेश दे रहा है, किसको मौका दे रहा है, कितना बड़ा मैंडेट दे रहा है और क्या फैक्टर रहे हैं जिसके वजह से जो पार्टी सत्ता में आएगी उसको लोगों ने पसंद किया है और दूसरी पार्टियों को नकारा है। पूरे देश में चुनाव इस वक्त MODI बनाम विपक्ष बना हुआ है। यूपी की अगर बात की जाए तो वहां पर समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी और साथ ही साथ राष्ट्रीय लोकदल यानी आरएलडी तीनों मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से उपचुनाव में माहौल दिखा था इन दोनों यानी सपा बसपा को लेकर, क्या वाकई में वो माहौल, वो जनता का रुझान इन दोनों पार्टियों के साथ है, विश्वास बना हुआ है या फिर चीजें बदल गई हैं? भारतीय जनता पार्टी दावा कर रही कि 50 <clears throat> सीटों से ज्यादा या फिर सीधे 75 सीटों के आसपास जीतने का पूरा आ, की पूरी प्रबल संभावना है। देखना यह है कि वाकई में बीजेपी के ये वादे पूरे होते हैं या फिर हवा हवाई हैं, या वाकई में जो गठबंधन दावा कर रहा है कि 50 से 60 सीटों के बीच में वो चुनाव मैदान में सीटें निकाल कर लेकर आने वाले हैं, वो सही होता है। और आपको बता दें कि इसके अलावा राजस्थान, जो कि पिछली बार जब चुनाव हुआ था राजस्थान का, राजस्थान में हुआ था लोकसभा चुनाव में, तो 25 के 25 सीटें बीजेपी के खाते में गई थी। आपको याद होगा कि MODI लहर थी। इसके अलावा वसुंधरा राजे की छवि इतनी मजबूत उस वक्त थी कि कहा जा रहा था कि बीजेपी राजस्थान बीजेपी से बड़ा कद वसुंधरा राजे का है। लोगों ने भरोसा किया, उसके बाद 25 की 25 सीटें बीजेपी की झोली में गई। उन 25 सीटों को जीतने के बाद तीन मंत्रियों को मौका मिला, हालांकि पहले तो नहीं लेकिन बाद में मंत्रियों को मौका मिला। तीन मंत्री बनाए गए जिनमें अभी भी आ, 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 एक तरह से कहा जाए राज्यवर्धन सिंह राठौड़ के पास बड़ी जिम्मेदारी है और गजेंद्र सिंह शेखावत के पास बड़ी जिम्मेदारी है। लेकिन 25 सीटें वाकई में क्या इस बार बीजेपी यहां से निकाल पाएगी? राजस्थान की जनता किसको मैंडेट देती है, किसको पसंद करती है और क्यों पसंद करती है, क्या क्या मुद्दे थे, या फिर प्रधानमंत्री MODI के चेहरे पर भी आम जनता इस बार जाती है साथ में, इन तमाम समीकरण को समझेंगे, जानेंगे। सबसे पहले आप पूरे दिन भर मुझे देखिएगा, मेरे साथ एक एक पल की अपडेट देखिएगा, महा कवरेज आपको बताएंगे अबकी बार किसकी सरकार जी राजस्थान पर। इसके बाद शाम को अपने यूट्यूब चैनल पर भी आएंगे आपके लिए लेकर विश्लेषण, एक एक सीट को लेकर चाहे वो राजस्थान की 10-11 जो बड़ी सीटें हैं उनको लेकर या यूपी की जो 10-12 सीटें हैं उनको लेकर आएंगे। समझेंगे कि आखिर दिग्गजों की किस्मत को लेकर आम जनता ने फैसला किस आधार पर किया है, किसको पसंद किया है, किसको नकारा है और कौन इस देश का अगला प्रधानमंत्री बनेगा। इसके लिए मेरे साथ जुड़िए, मुझे सब्सक्राइब करिए, मेरे चैनल को लाइक करिए और पल पल की जो देश की बड़ी राजनीतिक स्थिरता अस्थिरता होती है, हर एक अपडेट आपको समय समय पर पहुंचाता रहूंगा। नमस्कार।